नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Bhadra IAS Academy में। आज का डेट है fourth of December 2023 and yes, current affairs के न्यूज़ एनालिसिस के डिस्कशन में मैं शुभदीप आप सबका स्वागत करता हूँ। बिना टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं आज का सबसे पहला न्यूज़। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे केसाई खेती थान के बारे में। जी हाँ, न्यूज़ में था ये Assam Tribune में, अगर आप देख सकते हैं, और ये Assam culture point of view से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अगर देख लीजिएगा क्लियरली क्या लिखा हुआ था दैट केसाई खैती थान में रिसेंटली डिवोटीज़ जो है जा रहे हैं एंड ये वन ऑफ the Assam का वन ऑफ the major शक्ति पीठ में भी आता है। जी हाँ, तो यहाँ पर जो डिवोटीज़ आते हैं, कहा जाता है दैट वो किस ओकेजन में आते हैं, मेनली वो सेलिब्रेट करने आते हैं एक पूजा जिसको हम लोग कहते हैं बाबू पूजा। नाउ बाबू पूजा ये कब स्टार्ट किया गया था? ये, ये टाइम है ब्रिटिश रूल के समय। जी हाँ, तब क्या होता था ना that tea gardens के जो एम्प्लॉयज़ हैं उन्हीं को बोला जाता है बाबू, और उन्हीं को you know, uh, basically ये सेलिब्रेट पूजा किया जाता है। ये पूजा परफॉर्म किया जाता है in the shrine in addition to regularly three pujas. मतलब इस ये जो, uh, कैसा ही खैत, uh, खैती थान है जो क्या सैखोवा तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट में है, अनडाउटेडली यहाँ पर पूजा तो किए ही जाते हैं, राइट, बट साथ ही साथ Assamese month of Bohag, Kati as well as Magh, उसमें भी रेगुलरली तीन पूजा इसमें किया ही जाता है, बट साथ ही साथ ये बाबू पूजा एक अलग से किया जाता है जो कि यहीं पर इस स्थान में ही कंडक्ट किया जाता है। तो कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से अगेन एंड अगेन मैं बोल रहा हूँ that yes it is important. Next, Assam Tribune का ही ये नेक्स्ट न्यूज़ है। रिसेंटली न्यूज़ में था M P L A D scheme, that is it stands for member of parliament local area development scheme. Now news में इसलिए था क्योंकि इसका जो सैंक्शन लेटर बेसिकली मंगलदोई में डिस्ट्रीब्यूट किया गया था, इसीलिए। नाउ ये जो स्कीम है ये हंड्रेड परसेंट सेंटर के द्वारा फंड किया जाता है स्कीम है, इसलिए हम इसको बोलते हैं centrally sector scheme. Ministry of statistics and programme implementation जो है ये रिस्पॉन्सिबल है इस पॉलिसी फॉर्मुलेशन के लिए। कोई भी अगर फंड रिलीज़ करना हो या फिर इस स्कीम का मॉनिटरिंग कैसा करना हो, इसका इम्प्लीमेंटेशन ये प्रॉपरली हो रहा है क्या नहीं, सब कुछ मॉनिटर किया जाता है ministry of statistics and programme implementation के द्वारा, ठीक है ना। एनुअली जो इस स्कीम के अंडर इंटाइटलमेंट मिलता है ना, हर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के उनके कॉन्स्टिट्यूएंसीज को पाँच करोड़ रुपए दिए जाते हैं, है ना। और इसको इंट्रोड्यूस किया गया था दिसंबर नाइनटीन नाइन्टी थ्री में। लोकसभा जो मेंबर्स हैं वो ऑफ कोर्स रिकमेंड कर सकते हैं विद इन their constituencies. जो जो राज्यसभा के इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं ना, वो रिकमेंड करते हैं works within the state of election. और जो नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं राज्यसभा एज वेल एज लोकसभा के, वो कंट्री में कहीं पर भी अगर चाहे तो वो you know ये पाँच करोड़ रुपए खर्च कर सकता है। जैसे कि मुझे याद है सचिन तेंदुलकर ने एक रिसेंटली न्यूज़ में भी मैंने देखा था, कलकत्ता के कोई स्कूल्स को या फिर उस रीजन को रिनोवेट करने के लिए पाँच करोड़ रुपए अपने दिए थे, राइट। सो यस, वही तो बोला गया ना दैट जो नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं वो देश के कहीं पर भी कोई भी कोने में ये चीज़ें ठीक कर सकता है। नेक्स्ट, द हिंदू में न्यूज़ था गोलन हाइट्स के बारे में। ये बहुत बड़ा न्यूज़ है क्योंकि देखिए ये सिर्फ न्यूज़ ही नहीं है, ये इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए भी इम्पोर्टेंट है। इंडिया और इसराइल, आपको तो पता ही है रिलेशंस कितने अच्छे हैं, राइट, डिफेंस रिलेशन और जो इवॉल्विंग स्ट्रैटेजिक रिलेशंस हो रही है between India and Israel, right. But ऐसे रिलेशंस है तो इसमें क्या एक्सपेक्ट किया जाएगा दैट इंडिया इसराइल का सब तरफ सब फ्रंट में सहायता करे, बट नहीं, वही चीज़ यहाँ पे बोला गया that recently India ने वोट अगेंस्ट द इजरायली रेजोल्यूशन किया है। एक्चुअली में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में एक ड्राफ्ट रेजोल्यूशन पास किया गया जहाँ पे इसराइल जो है सीरिया के गोलन हाइट्स में अभी भी कब्जा जमाए हुए हैं। देखो ये है इसराइल, राइट, और ये है सीरिया, ये ये है इसराइल और सीरिया के बीच का बॉर्डर है ना। बट ये जो पार्ट जो आपको दिख रहा है ना रंग में, इस वाले पार्ट को कहा जाता है गोलन हाइट्स। ये एक बसाल्टिक प्लेट्यू है जो क्या अगर देख लीजिएगा मीन सी लेवल से मतलब अराउंड इसका एरिया जो है 1800 किलोमीटर स्क्वायर का है, है ना। इसको इसराइल के द्वारा 1967 में जो सिक्स डे वॉर हुआ था ना, उसी समय सीरिया से कब्जा लिया गया था। वैसे अगर इंटरनेशनल कोई भी मैप देख लीजिएगा ये लेकिन अभी भी सीरिया का पार्ट ही बताया जाता है, है ना। और अभी हमको न्यूज़ आर्टिकल में समझना पड़ेगा that India ने क्यों इसके अगेंस्ट में वोट किया है, क्योंकि देखिए इससे हमारा और इसराइल का रिलेशन ख़राब नहीं होगा और इसराइल भी बिल्कुल समझेगा क्यों। देखो इंडिया ने इसलिए किया है क्योंकि इसराइल का इलीगल ऑक्यूपेशन है, है ना। अगर हम इसराइल को यहाँ पर सपोर्ट करेंगे मतलब दुनिया इनडायरेक्टली पाकिस्तान को भी सपोर्ट करेगी, चाइना को भी सपोर्ट करेगी। इधर चाइना ने जो हमारा अक्साई चीन को कब्जा रखा है, पाकिस्तान ने जो पीओके को कब्जा रखा है, राइट। तो इसीलिए हमारा ये बनता ही था दैट हम यहाँ पे इसराइल का बिल्कुल ही सपोर्ट ना करें, राइट। तो एनीवेज इसी के साथ गोलन हाइट्स कहाँ पर है वो भी दिमाग में रखिए, क्योंकि UPSC में 2015 में ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा गया था गोलन हाइट्स के बारे में, है ना, that recently Golan Heights was in news, बताओ ये कहाँ पर है, नॉर्थ अमेरिका में है, साउथ अमेरिका में है, मिडिल ईस्ट में है, या फिर you know South East Asia में है, ठीक है। So likewise you should know about it, right. Anyways next C O P twenty eight. देखो वैसे तो मैं इसको अच्छे से एनालाइज करूँगा नेक्स्ट वाले क्लास में, but what right now I mean to say is that अभी अगर देख लोगे you know यहाँ पे क्लियरली बोला गया है दैट सी ओ पी जो 28 है ना, इसमें क्या हुआ, मेंबर कंट्रीज़ ने यूनानिमसली एग्री किया है टू ऑपरेशनलाइज अ फंड जिसको हम लोग कहते हैं लॉस एंड डैमेज फंड। और इसका एम क्या है, इस लॉस एंड डैमेज फंड का एम ही ये है दैट कॉम्पनसेट किया जा सके नेशंस को जो क्या एक्चुअली में क्लाइमेट चेंज के रिलेटेड जो एस्पेक्ट्स के जो you know negative fall out जो फेस किए जा रहे हैं, जो क्या मेनली आपके जाके under developed and you know developing countries के द्वारा फेस किया जा रहा है, उस फॉल आउट को you know absorb कर सके, है ना। सो ये फंड जो है it is based at World Bank, but ये मैनेज जो किया जाता है वो इंडिपेंडेंटली, और कहा जा रहा है दैट इसने रिसीव किया commitment worth at least 450 million dollar, जो कि एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है दोस्तों। Yes, loss and damage fund, इसको पहले वैसे अनाउंस किया गया था सी ओ पी ट्वेंटी सेवन में, कब, इजिप्ट, uh, शर्म अल शेख में, राइट, जो कि 2022 में कंडक्ट किया गया था। बट फाइनली यहाँ पर चीज़ें बोली जा रही है कुछ कुछ इम्प्रूव हो रही है। और basically loss and damage fund बनाया ही इसलिए गया था जिससे जो क्लाइमेट चेंज से होने वाले जो अनअवॉइडेबल ऐसे रिस्क जिसको हम लोग अवॉइड कर ही नहीं सकते, जैसे सी लेवल राइज, क्या उसको रोका जा सकता है? नहीं, राइट। प्रोलॉन्ग हीट वेव के जो इम्पैक्ट्स, क्या इसको रोका जा सकता है? नहीं। स्पीशीज़ का जो एक्सटेंशन एक्सटिंक्शन हो जा रहा है, क्या इसको रोका जा सकता है? नहीं। क्रॉप्स के जो फेलियर्स हो रहे हैं? नहीं। सो ओवरऑल जो लॉस्ट एंड डैमेज फंड है ना, वो एड्रेस करता है जो financial toll of climate change, जो कि एस्टिमेट किया जा रहा है at over 1.5 trillion dollars in the year 2022, right. तो इसी के साथ आज का सेशन यहाँ पे समाप्त करता हूँ दोस्तों। कुछ कुछ आर्टिकल्स हैं जो कि मैं कल के सेशन में भी आपको कवर कर दूंगा। आज के सेशन में यहीं तक। Bye bye, take care and thank you guys, thank you for listening to the whole video, thank you very much.